जालोर जिले की बात कर रहे हैं हम। जालोर जिले में सांचौर सीट हॉट सीट बनी हुई है। हमारे साथी ने बात की Devji Patel से, जो कि सांसद है जालोर सिरोही के और फिलहाल बीजेपी से प्रत्याशी बनाए गए हैं। Devji Patel का कहना है कि पार्टी का निर्णय सर्वोपरि है, पार्टी ने टिकट दिया है तो हमारी बात भी चल रही है। माना जा रहा है कि दीवा जो जीवाराम चौधरी जो पूर्व में बागी रहे थे और पिछली बार के प्रत्याशी दानाराम चौधरी मना लिए जाएंगे। 30 अक्टूबर को दोनों जो है एक सभा कर रहे हैं, 31 तारीख को, 31 अक्टूबर को, माफ कीजिएगा, और उन्होंने 30 तक का अल्टीमेटम पार्टी को दिया है कि आप टिकट बदलिए। तो इस महापंचायत में निर्णय होगा कि क्या करेंगे जीवाराम और दानाराम। तो Devji Patel और दानाराम की एक राशि है। पुराने समय से Devji Patel ही दानाराम को लेके आए, लेकिन धोखा होने की बात कह रहे हैं। इस महापंचायत में क्या कुछ निकल के आएगा? सांचौर जो है वो पूरे जालोर जिले में एक अलग तरह का माहौल वाली सीट है। आपको बता दें कि अगर इस पूरे जिले की बात करें जहां 5 विधानसभा सीटें हैं, तो बगावत के सुर यहां ज्यादा बुलंद नहीं हुए। जरूर 2003 के चुनाव में जब सामाजिक न्याय मंच हुआ करता था तो पूर्व विधायक गणेशी राम मेघवाल जोगेश्वर गर्ग के सामने बागी हुए थे, लेकिन जोगेश्वर हारे नहीं। हालांकि वो मार्जिनल वोट से अधिक ले गए। रामलाल मेघवाल जो थे वो चुनाव हार गए। रामलाल मेघवाल जरूर जालोर में त्रिकोणीय संघर्ष बनाते रहे हैं, लेकिन 2008 में पार्टी ने उनको टिकट दिया, विधायक भी बन गए रामलाल एक बार, और उसके बाद में 13 में उनका टिकट जो है वो वो अमृता मेघवाल से चुनाव हारते हैं। 18 में मंजू मेघवाल को दिया जाता है, लेकिन बगावत जैसी बात जालोर में नजर नहीं आई। ऐसा ही कुछ आहोर में है। आहोर में बीजेपी ने भले ही कमजोर प्रत्याशी चिरंजी लाल दवे को 2008 में टिकट दिया था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं कि विरोध हो, कोई बगावत हो, लेकिन छोटे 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 प्रत्याशी खड़े होके और कांग्रेस की ओर वोट मूव हो गया। लेकिन बात अगर सांचौर की खास तौर से करें तो सांचौर में बगावत का एक ऐसा बीज है जो कि लगातार यहाँ त्रिकोणीय चतुष्कोणीय संघर्ष बनाता है और उस संघर्ष के हामी होते हैं जीवाराम चौधरी। मनाना आसान नहीं है। जीवाराम जो है वो अलग स्टाइल, अलहदा अंदाज और अलग तरह की पॉलिटिकल जॉनर के व्यक्ति हैं जो कि टिकट नहीं मिलता तो बागी होते हैं और जबरदस्त वोट लाते हैं, पार्टी को हराते हैं बीजेपी को, और एक बार तो बागी होकर जीत भी चुके हैं। हालांकि बागी प्रत्याशी यहाँ जीते नहीं हैं ज्यादा, जीवाराम जरूर जीते हैं। सांचौर एक अलग मूड का मैं बता चुका हूं विधानसभा क्षेत्र है। जब यहाँ के जो पूर्व में मंत्री रहे थे उनका जब निधन हुआ तो उनकी पत्नी ने टिकट मांगा कांग्रेस से, मीरा बिश्नोई ने, और उसके बाद में कांग्रेस ने उनको टिकट नहीं देके हीरालाल बिश्नोई को टिकट दिया जो कि प्रवासी थे। हीरालाल ने भंडारा चालू किया, हलवा पूरी का भोग लगता था, बड़ी संख्या में भीड़ आती थी। एक नारा फेमस हुआ कि हीरो खाओ हीरेरो हीरो, जालोर के लोग स को ह बोलते हैं, तो हीरो खाओ हीरे रो और वोट टेको मीरे को, यानी कि वोट मीरा को, मीरा बिश्नोई को दो और जो हलवा है वो हीरा राम का खाओ। तो हीरो टेको हीरा रो और वोट टेको मीरा को, तो ये नारा बड़ा फेमस हुआ था। और उसके बाद वहां भंडारे और वो चालू होते हैं हर बार। अब जो है 31 तारीख का निर्णय होगा कि भंडारा Devji Patel के यहाँ लगेगा या 3-4 भंडारे चलेंगे, ये देखने वाली बात होगी सांचौर में सीधे तौर पे, क्योंकि सांचौर जो है उसने पूरे जालोर सिरोही लोकसभा क्षेत्र की politics को अलग रंग दे दिया है। एक नेता होता अगर उसे विधानसभा में नहीं उतारा जाता, यानी कि Devji Patel, तो वो आठों विधानसभा क्षेत्रों में बतौर लोकसभा सांसद प्रचार करते, लेकिन Devji Patel अपने ही एरिया में घिर गए हैं, तो बीजेपी को एक स्टार प्रचारक यानी कि उन्हीं का सांसद नहीं मिल पा रहा है बाकी विधानसभा क्षेत्रों में प्रचार करने के लिए, जबकि उनकी जाति के वोट हैं बड़ी संख्या में, रेवदर में है, बड़ी संख्या में सिरोही में है, भीनमाल में है, रानीवाड़ा में है, जालोर में है, आहोर में भी है, लेकिन Devji Patel घिर के रह गए हैं। ऐसे में एक समाज का एक जो बड़ा नेता था वो अवेलेबल नहीं है बीजेपी के लिए और घिर के रह गए हैं सांचौर में। क्या होगा बीजेपी के साथ? कल भी जो मूल वोट बैंक पहले कांग्रेस का था, फिर बीजेपी ने 2 टिकट देने शुरू किए। एक समय ऐसा आया जब 3 प्रत्याशी 2008 में कड़वी समाज के जीते और लोकसभा का टिकट भी कड़वी समाज को मिलता रहा। कांग्रेस ने भी 2 बार कड़वी समाज को दिया, एक बार पिछली बार जो है वो रतन देवासी को दिया। तो सांचौर जो सीट है वो बड़ी अभी डगमग स्थिति में है। 30 तारीख तक का अल्टीमेटम है। 31 को दानाराम और जीवाराम जो है वो सभा करेंगे और सभा के बाद निर्णय करेंगे 31 को कि क्या हमारा आउटकम रहेगा, कौन चुनाव लड़ेगा, दानाराम लड़ेगा या जीवाराम, बसपा से लड़ेंगे या आरएलपी से, निर्दलीय लड़ेंगे या किसी पार्टी से। बड़ा सवाल है और इस सवाल का जवाब वही लोग दे सकेंगे और आपको हम लगातार अपडेट देंगे 31 तारीख का जो इनकी सभा है। इसलिए आपसे अपील है कि आप जुड़े रहें thinq 360 से, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक शेयर करें।